Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all must be doing well. आज के इस क्लास में हम UGC NET paper one logical reasoning के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं। जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो आपके ईयर 2022 एंड 2023 में जो एग्ज़ाम हुआ था उससे लिए गए हैं। क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के साथ साथ हम उसका एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे। आज के क्वेश्चंस आपको इस तरीके से प्रैक्टिस करने हैं कि सबसे पहले आप लोग वन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस की एक लिस्ट बना लीजिए, बिकॉज आज हम फिफ्टीन के अप्रॉक्स क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं। और इस क्लास के एंड में आप लोगों को ये देखना है कि आउट ऑफ फिफ्टीन आपके कितने क्वेश्चंस के आंसर ठीक होते हैं। सेल्फ असेसमेंट करना है और उसके बाद मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताना है कि आउट ऑफ फिफ्टीन आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, बिकॉज जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको कराने वाली हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मैं बहुत बार आप लोगों को समझा चुकी हूँ वो सारे ही क्वेश्चंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास। और इसके अलावा अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे आने वाली हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pramans are accepted by Vaisheshika philosophy. यानी वैशेषिका जो फिलॉसफी है, सिक्स टाइप्स ऑफ प्रमाण होते हैं। यहाँ पूछा गया है वैशेषिका फिलॉसफी के द्वारा या वैशेषिक दर्शन के द्वारा कौन-कौन से प्रमाण को वैलिड प्रमाण माना गया है या वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज माना गया है। तो वैशेषिका फिलॉसफी की बात हो रही है। फर्स्ट है प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान, शब्द, उपमान, अर्थपति एंड अनुपलब्धि। Six types, six types of प्रमाण होते हैं हमारे इंडियन लॉजिक में और आपको बताना है कि वैशेषिका फिलॉसफी किस किस को वैलिड प्रमाण मानती है। तो इसका सही आंसर होगा आपका, मैंने आपको ट्रिक से याद कराया था, वैशेषिका फिलॉसफी परसेप्शन और अनुमान, इन दो को वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज मानती है। इसीलिए सही आंसर होगा आपका प्रत्यक्ष एंड अनुमान ए एंड बी। और ए एंड बी कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर वन में। और इसीलिए यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ए एंड बी ओनली। अब इसके बारे में मैं थोड़ा सा आप लोगों को बता देती हूँ। देखो, इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलोसफी में आते हैं हमारे चार्वाका, न्याया, बुद्धिज्म, वैशेषिका, जैनिज्म, सांख्य, योगा। जितने भी इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलोसफी हैं उनके द्वारा जो एक्सेप्टेड प्रमाण है, तो मैंने आपको याद कराया था कि जो चार्वाका हमारी फिलॉसफी है, इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलॉसफी, वो वैलिड प्रमाण मानती है परसेप्शन को, जिसको हम हिंदी में कहते हैं प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष प्रमाण को वैलिड प्रमाण माना गया था चार्वाका के द्वारा। तो ये आपको सी वी से याद रखना है कि जो चार्वाका फिलॉसफी है वो सिर्फ और सिर्फ सी पी से याद रखना है कि चार्वाका जो फिलॉसफी है वो सिर्फ और सिर्फ परसेप्शन को वैलिड सोर्स ऑफ प्रमाण मानती है या वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज मानती है, वैलिड प्रमाण मानती है। जो न्याया फिलॉसफी है वो, इसकी मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि पी ए यू एस, पॉज से आप याद रख सकते हो कि न्याय फिलॉसफी परसेप्शन, अनुमान, उपमान एंड शब्दा, चार प्रमाण को वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज मानती है या फिर वैलिड प्रमाण मानती है। इसके अलावा बुद्धिज्म और वैशेषिका, यानी इसको हमने कैसे याद किया था, बीवी, और किसको जो है वैलिड मानती है, परसेप्शन एंड अनुमान को। इसको हमने क्या किया था, पी ए, यानी कि इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो कि बीवी का पी ए, बीवी का पी ए, इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। तो बुद्धिज्म और वैशेषिका ने जो वैलिड सोर्स ऑफ प्रमाण माना था वो माना था परसेप्शन एंड अनुमान को। इसके अलावा जैनिज्म, सांख्या एंड योगा, इसको हमने कैसे याद किया था, जे एस वाई, यानी कि जस्सी, जस्सी एक लड़की का नाम है, जे एस वाई जस्सी, और किस किस को प्रमाण को वैलिड माना था, परसेप्शन, अनुमान एंड शब्दा, यानी पी ए एस, जस्सी कोई लड़की है और वो पास हो गई। इस तरीके से आपको याद रखना है कि जस्सी यानी कि J for Jainism, S for Sankhya, Y for yoga, किस किस को वैलिड मानती है, परसेप्शन, अनुमान एंड शब्दा। ये तीनों स्कूल्स ऑफ फिलोसफी इन तीन प्रमाण को वैलिड मानते हैं। तो जस्सी को आपको याद रखना है पास से, बीवी का आपको याद रखना है पी ए, बीवी यानी बुद्धिज्म और वी मतलब वैशेषिका, पी ए मतलब परसेप्शन और अनुमान। न्याय फिलोसफी पॉज से याद रखना है और चार्वाका सिर्फ और सिर्फ एक प्रमाण को वैलिड मानती है और वो है परसेप्शन। इस तरीके से आपको याद रखना है। इसके अलावा जितने भी हमारे स्कूल्स ऑफ फिलोसफी हैं लाइक पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा, वेदांता एटसेट्रा, इन्होंने सभी ने सारे के सारे प्रमाण को, जो सिक्स प्रमाण हैं उन सारे के सारे प्रमाण को वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज या वैलिड प्रमाण माना था। तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ये आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, identify the fallacy committed in the argument. Fallacy से रिलेटेड मैं आपकी काफ़ी बार समझा चुकी हूँ आप लोगों को फॉर्मल और इनफॉर्मल फैलेसी के बारे में। यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर दो प्रपोजिशन दी गई हैं और उसके बाद उनका कंक्लूजन दिया गया है। यह है प्रपोजिशन या premise one, premise two and then दिया गया है उसका कंक्लूजन। प्रीमाइज वन कहता है no tragic actors are happy man. Premise two कहता है some comedians are not happy man, therefore some comedians are not tragic actors. यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सी फैलेसी हुई। देखो यहाँ पर अगर मैं इन फैलेसी को हिंदी में लिखूंगी तो आप लोग बहुत कंफ्यूज हो जाओगे। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी जितने भी हिंदी वाले हैं वो फैलेसी वाले टॉपिक को प्लीज़ इंग्लिश में समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर मैं फैलेसी ऑफ एक्सक्लूसिव प्रीमाइस या फिर इलिसिट मेजर इसकी अगर मैं हिंदी बनाती हूँ तो वो आपको बहुत परेशान कर सकती है। आपको इंग्लिश में इन टर्म्स को, थोड़े बहुत टर्म्स हैं इनको, जैसे major term, minor term, middle term, premise, argument, इनको आपको थोड़ा सा इंग्लिश में समझना पड़ेगा ताकि आपको एग्जाम में ज़्यादा दिक्कत फेस ना हो। तो देखो यहाँ पर जो एग्जिस्टेंशियल फैलेसी होगा, फैलेसी ऑफ एक्सक्लूसिव प्रीमाइस होगा, फैलेसी ऑफ इलिसिट मेजर होगा या फिर फैलेसी ऑफ अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडिल होगा। इन सब, इन सभी को मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर, कर चुकी हूँ। अगर आप लोगों को मेरी लास्ट क्लासेस का एक्सप्लेनेशन याद है तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी दोनों प्रीमाइस हमारे निगेटिव होंगे, देखो यहाँ पर भी नो आ रहा है और यहाँ पर भी नॉट आ रहा है, यानी ये भी हमारा निगेटिव है और ये वाला भी हमारा निगेटिव है, दोनों प्रीमाइस निगेटिव हैं। और जब भी दोनों प्रीमाइस निगेटिव होंगे तो वहाँ पर कोई भी कंक्लूजन ड्रॉ हो ही नहीं सकता। और यहाँ पर इन्होंने कंक्लूजन दे दिया है। और ऐसी जो फैलेसी होती है उसको हम कहते हैं फैलेसी ऑफ एक्सक्लूसिव प्रीमाइस, यानी ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। क्योंकि फैलेसी ऑफ एक्सक्लूसिव प्रीमाइस में यही होता है कि अगर आपने दोनों प्रीमाइस निगेटिव थे और उसके बाद अगर आपने कंक्लूजन दे दिया जो कि नहीं देना था तो आपने गलती की, और गलती को ही हम कहते हैं फैलेसी या त्रुटि। तो यहाँ पर कौन सी फैलेसी होगी आपकी? फैलेसी ऑफ एक्सक्लूसिव प्रीमाइसेस। देखो फैलेसी ऑफ एक्सक्लूसिव प्रीमाइस का दूसरा नाम होता है फैलेसी ऑफ निगेटिव प्रीमाइस। इसमें क्या होता है, if both premises are negative then no conclusion. बस इतनी बात आपको याद रखनी है। एक्सक्लूड या निगेटिव प्रीमाइस, अगर दोनों प्रीमाइस निगेटिव हैं तो कोई कंक्लूजन ड्रॉ नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fallacy in which a proposition is held to be true just because it has not been proved false और false just because it has not been proved true is called. देखो यहाँ पर ये कहा गया है कि ऐसी फैलेसी या ऐसी भ्रांति जिसमें कि proposition is held to be true, true होती है, प्रपोजिशन को ट्रू माना जाता है just because, because it has not been proved false. हम किसी भी प्रपोजिशन को ट्रू मान लेते हैं या सत्य मान लेते हैं, किस लिए? क्योंकि हम उसको गलत या फॉल्स प्रूव नहीं कर सकते, या फिर किसी भी चीज़ को हम फॉल्स मान लेते हैं इसलिए क्योंकि हम उसको ट्रू प्रूव नहीं कर सकते। तो वो क्या होगा आपका fallacy of composition, irrelevant conclusion, यहाँ पर आपने कंक्लूजन सही नहीं दिया, आर्ग्यूमेंट फ्रॉम इग्नोरेंस होगा या फिर हेस्टी जनरलाइजेशन। तो देखो यहाँ पर बात की जा रही है कि आप अगर किसी चीज़ को गलत प्रूव नहीं कर सकते इसीलिए आप उसको सही मान लेते हो। और मैंने इसका एग्जाम्पल आपको कई बार दिया था कि जैसे गॉड है, गॉड को कोई प्रूव नहीं कर सकता कि गॉड नहीं है, और इसीलिए हम सब लोग मानते हैं कि गॉड है। वही वाला एग्जाम्पल यहाँ पर लागू होता है कि किसी चीज़ को आप ट्रू प्रूव नहीं कर सकते और इसीलिए मतलब कोई चीज़ ट्रू है क्योंकि आप उसको फॉल्स प्रूव नहीं कर सकते। यहाँ पर हम एक तरीके से इग्नोर कर रहे हैं हकीकत को, और जहाँ पर इग्नोर की बात आएगी वहाँ पर आपका फैलेसी होगा आर्ग्यूमेंट फ्रॉम इग्नोरेंस।
ओके, इसका जो गॉड का एग्जाम्पल है वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, उससे रिलेट करके आप अगर आंसर लगाओगे तो आपका सही होगा। तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा argument from ignorance. Fallacy of composition नहीं होगा, इरिलीवेंट कंक्लूजन भी नहीं होगा, हेस्टी जनरलाइजेशन भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हमने कंक्लूजन इरिलीवेंट नहीं दिया है, बल्कि कंक्लूजन तो हमने रिलीवेंट ही दिया है। हेस्टी जनरलाइजेशन इसलिए नहीं होगा क्योंकि हेस्टी जनरलाइजेशन में होता है कि आप बिना सोचे समझे किसी एक पर्टिकुलर केस को आप सभी पर अप्लाई कर देते हो जल्दबाजी में, जल्दबाजी में कोई डिसीजन दे देते हो, जनरलाइज कर देते हो किसी पर्टिकुलर चीज़ को सभी पर, वो होता है आपका हेस्टी जनरलाइजेशन, जो कि नहीं करना चाहिए। आगे होता हम देखते हैं question number four, given below are two statements, statement one and statement two. आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही होगा, कौन सा फॉल्स होगा, या फिर दोनों सही होंगे या फिर दोनों फॉल्स होंगे। स्टेटमेंट वन कहता है some S is P is contrary to some S is not P, यानी सम एस पी कॉन्ट्रेरी है किसके, some S is not P के। स्टेटमेंट टू कहता है some S is not P is contradictory to all S is P. अगर आप लोगों ने मेरी स्क्वायर ऑफ अपोजिशन की क्लास देखी है तो आप लोगों को ये आज के क्वेश्चन सारे ही बहुत ईजी लग रहे होंगे, लेकिन जो लोग नहीं पढ़कर जाते हैं या जिन्होंने अभी तक कॉन्सेप्ट नहीं समझा है उन लोगों के लिए ये क्वेश्चंस बहुत टफ हो सकते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, यहाँ पर जब भी आपका स्क्वायर ऑफ अपोजिशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है, सबसे पहले आपको ये डायग्राम ड्रॉ कर लेना है स्क्वायर ऑफ अपोजिशन वाला, जिसमें हम क्या करते हैं A E I and O. A मतलब ऑल, ई मतलब नो, आई मतलब सम एंड ओ मतलब सम नॉट। अब यहाँ पर जो हमारा ए और ओ होता है ये दोनों होते हैं आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी। ऐसे ही ई और आई का रिलेशन आपस में होता है कॉन्ट्राडिक्टरी, ये दोनों आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं, यानी कि अगर एक सही है तो दूसरा गलत होगा और दूसरा सही है तो पहला गलत होगा। यानी ए अगर ट्रू है तो ओ फॉल्स होगा, ऐसे ही अगर ई ट्रू है तो आई फॉल्स होगा। एक तरीके से अपोजिट रिलेशन होता है। और इसके अलावा जो हमारा ए और ई होता है ये दोनों होते हैं आपस में कॉन्ट्रेरी, और आई और ओ आपस में होते हैं सब कॉन्ट्रेरी। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको समझ आ गई। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है सम एस इज पी, यानी ये कौन सा केस है, सम वाला यानी आई वाला, और इसको कॉन्ट्रेरी बताया गया है किसके, some S is not P के, यानी कि आई और ओ का रिलेशन यहाँ बताया गया है कॉन्ट्रेरी का, जबकि हमें पता है कॉन्ट्रेरी का रिलेशन होता है ए एंड ई का, जबकि आई और ओ का रिलेशन होता है सब कॉन्ट्रेरी का। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन तो हमारा कट हो जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट कहता है some S is not P is contradictory to all S is P. Some S is not P यानी कि ओ की बात हो रही है, क्योंकि सम नॉट हमारा होता है ओ।
और इसको कॉन्ट्राडिक्टरी बताया जा रहा है किसके साथ, ऑल के साथ, यानी कि ए और ओ की बात हो रही है और इनको आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी बताया गया है। और यही चीज़ मैंने आपको अभी बताई कि ए और ओ का रिलेशन कॉन्ट्राडिक्टरी का होता है, ऐसे ही ई और आई का रिलेशन भी कॉन्ट्राडिक्टरी का होता है। इसका मतलब है कि हमारा स्टेटमेंट टू बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी स्टेटमेंट वन हो जाएगा हमारा रॉन्ग और स्टेटमेंट टू हो जाएगा बिल्कुल सही, और सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर option number three. Statement one is false but statement two is true. Any object if thrown upwards starts to come downward after reaching a particular height. Therefore, there must be some force that must be pulling that object towards the earth's surface. This argument is based on which of the following means of knowledge? यहाँ पर यह कहा गया है कि यदि कोई भी वस्तु यदि ऊपर की ओर फेंकी जाती है तो वो एक विशेष ऊंचाई पर पहुंचकर नीचे की ओर वापस आने लगती है। इसीलिए अवश्य ही कोई ना कोई बल ज़रूर होगा जो उस वस्तु को पृथ्वी की सतह की ओर खींच रहा है। अब ये जो बात यहाँ पर कही गई है, इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा जो आर्ग्यूमेंट है, कौन सा तर्क है वो सही होगा। This argument is based on which of the following means of knowledge. ये जो बात कही गई है ये किस पर बेस होगी? इसको हम अर्थपति कहेंगे, कंपेरिजन या उपमान कहेंगे, वर्बल टेस्टिमनी या शब्द कहेंगे, या फिर परसेप्शन या फिर प्रत्यक्ष कहेंगे। तो देखो, अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखो, इसको अगर आप ध्यान से पढ़ो पूरी स्टेटमेंट को, तो यहाँ पर सबसे पहले तो सामने से कोई चीज़ देखी गई, किसी वस्तु को ऊपर फेंका गया, उसके बाद वो नीचे आती हुई देखी गई। तो वस्तु का ऊपर जाना और नीचे आना, इसको डायरेक्ट देखना, यानी हमने अपनी आईज़ का प्रयोग किया। और परसेप्शन में हम ये पढ़ते हैं कि परसेप्शन में हम अपने सेंसेस का प्रयोग करते हैं नॉलेज गेन करने के लिए। तो परसेप्शन तो ये हुआ, प्रत्यक्ष प्रमाण तो ये हुआ कि हमने किसी भी वस्तु को ऊपर ऊंचाई पर फेंका और उसके बाद उसे नीचे आते हुए देखा, ये तो हुआ हमारा प्रत्यक्ष। लेकिन इसके बाद जो बात कही गई है देयरफॉर, जो कंक्लूजन दिया गया है, therefore there must be some force that must be pulling that object towards the earth surface, यानी ये जो कंक्लूजन दिया गया है कि ये जो वस्तु ऊपर जाकर वापस नीचे आ रही है, तो कोई ना कोई फोर्स ज़रूर होगी जो उस वस्तु को पृथ्वी की सतह की ओर खींच रही है। ये जो कंक्लूजन दिया, डायरेक्ट किसी चीज़ को देखकर और उसके बेस पर जब हम दूसरी नॉलेज तक पहुंचते हैं, उसको हम कहते हैं अर्थपति। यानी प्रत्यक्ष रूप से किसी चीज़ को देखने के बाद उसके बारे में अगर आप कोई अंदाज़ा लगाते हो, कोई अर्थ निकालते हो उसके बेस पर, उसी को हम कहते हैं अर्थपति। यानी प्रत्यक्ष प्रमाण के बाद सेकंड प्रमाण, सेकंड सोर्स ऑफ प्रमाण हमारा होता है अर्थपति। इसको कहते हैं फर्स्ट सोर्स ऑफ नॉलेज या फर्स्ट फर्स्ट प्रमाण प्रत्यक्ष, और सेकंड प्रमाण, सेकंड मीन्स ऑफ नॉलेज होता है हमारा अर्थपति। प्रत्यक्ष रूप से आपने चीज़ को ऊपर जाते हुए और नीचे गिरते हुए देखा, उसके बेस पर आपने अंदाज़ा लगाया, अनुमान लगाया कि कोई ना कोई फोर्स ज़रूर होगा जो इसको अपनी तरफ खींच रहा है, यानी कि आपने प्रत्यक्ष रूप से देखकर उसका अर्थ निकाला, किसी दूसरी नॉलेज पर पहुँचे आप।
तो इसीलिए यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा अर्थपति। Option number one will be the correct answer, postulation. Next question, ये भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। स्टेटमेंट वन कहता है two contrary statements can not both be false. Statement two कहता है two contrary statements can not both be true. यानी जो दो कॉन्ट्रेरी स्टेटमेंट हैं वो कभी भी फॉल्स नहीं हो सकते। सेकंड स्टेटमेंट कहता है two contrary statements can not both be true. अब आपको बताना है कि इसमें कौन सा सही होगा। तो देखो कॉन्ट्रेरी क्या होता है हमारा, पहले हम ड्रॉ कर लेंगे ए ई आई एंड ओ। मैंने आपको बताया था कॉन्ट्रेरी होते हैं हमारे ए और ई। इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि जो ए और ई का जो रिलेशन होता है ये कॉन्ट्रेरी का होता है, और जो कॉन्ट्रेरी होते हैं वो आपस में कभी भी साथ में ट्रू नहीं हो सकते, लेकिन साथ में फॉल्स हो सकते हैं। और यहाँ पर लिख रहा है कि can not both be false, जबकि ये गलत है। जबकि दूसरा स्टेटमेंट हमारा कह रहा है can not both be true, और ये सही बात है क्योंकि ये दोनों कभी भी साथ में ट्रू नहीं हो सकते। साथ में फॉल्स ज़रूर हो सकते हैं ए और ई, लेकिन साथ में कभी भी ये दोनों ट्रू नहीं हो सकते। इसीलिए हमारा स्टेटमेंट टू जो है वो बिल्कुल सही बात कह रहा है, लेकिन स्टेटमेंट वन गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर उल्टी बात कही गई है। और आंसर हो जाएगा हमारा option number three, statement one is false but statement two is true. यहाँ इस को देखकर आप अच्छे से समझ सकते हो कि contradictory, contrary, sub contrary and subaltern, इन चार टर्म्स की बात की गई है स्क्वायर ऑफ अपोजिशन में। कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं हमारे ए और ओ का रिलेशन, ई एंड आई का रिलेशन, ये होते हैं आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी, यानी कि इस तरीके से क्रॉस का साइन, ये आपस में होते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी। ए और ई आपस में होते हैं कॉन्ट्रेरी, आई और ओ आपस में होते हैं सब कॉन्ट्रेरी। ए और ई जिनका रिलेशन है कॉन्ट्रेरी का, can not be true together but can be false together, ये दोनों साथ में कभी भी ट्रू नहीं हो सकते लेकिन फॉल्स हो सकते हैं। और कॉन्ट्राडिक्टरी क्या होते हैं, always opposite to each other. जो कॉन्ट्राडिक्टरी का रिलेशन है लाइक ए एंड ओ का एंड ई एंड आई का, ये हमेशा अपोजिट होंगे एक दूसरे के। सब कॉन्ट्रेरी क्या होता है हमारा, सब कॉन्ट्रेरी होता है I and O. I and O का रिलेशन ऐसा होता है कि कैन बी ट्रू टुगेदर, ये दोनों साथ में ट्रू तो हो सकते हैं I and O, but can not both be false together, लेकिन ये दोनों साथ में फॉल्स नहीं हो सकते। सबएल्टर्न होता है हमारा ए एंड आई का relation and E and O का रिलेशन।
इसमें रिलेशन ऐसा होता है कि अगर ए ट्रू है तो नीचे जाने पर आई भी ट्रू होगा, यानी कि ट्रूथ डाउनवर्ड और फॉल्स अपवर्ड। अगर आई फॉल्स है तो ऊपर जाने पर ए भी फॉल्स ही होगा, यानी अगर ए ई जो है वो आपका ट्रूथ है तो नीचे जाने पर ओ भी क्या होगा, ट्रूथ। लेकिन अगर ओ फॉल्स है तो ऊपर जाने पर ई भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। बस इतना आपको याद रखना है, ट्रूथ डाउनवर्ड, ऊपर अगर कोई ट्रूथ, अगर ऊपर वाला ट्रू है तो नीचे वाला भी ट्रू होगा और नीचे वाला फॉल्स है तो ऊपर वाला भी फॉल्स होगा। Truth downward and false upward, ये आपको याद रखना है क्योंकि इससे मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए आपको ये समझना बहुत ज़रूरी था। Question number seven, which of the following statement is logically equivalent to the statement some plants are carnivorous organism. यहाँ ये कहा गया है कि इनमें से जो some plants are carnivorous organism हैं उसका लॉजिकली इक्विवेलेंट कौन सा ऑप्शन होगा। चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। Some plants are carnivorous organism के जैसा इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा। No carnivorous organism are plants, some plants are non carnivorous organism, no plants are non carnivorous organism या फिर some plants are not non carnivorous organism. तो देखो ये जो ऑप्शंस होते हैं बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं। अगर आप ऐसे ही सोचोगे कि कुछ पौधे मांसा मांसाहारी जीव हैं, इसके समतुल्य या फिर इसके जैसा कौन सा होगा, तो आप कंफ्यूज हो सकते हो, टाइम टेकिंग हो जाएगा ये। इसके लिए होता है ऑब्वर्जन, Conversion एंड कॉन्ट्रापोजिशन का रूल, जिसके बारे में मैंने आपको समझाया था। तो यहाँ पर देखो आपको देखना है कि क्या Conversion हो रहा है या ऑब्वर्जन हो रहा है। ऑब्वर्जन के लिए हम क्या करते हैं कि जो हमारा ये दिया गया है, पहले हम क्वालिटी चेंज करते हैं और उसके बाद हम जो प्रेडिकेट होता है उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर देते हैं। इसका क्या मतलब है, देखो ये है positive statement, some plants are carnivorous organism, ये एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है। इसको आप पहले, इसकी क्वालिटी है पॉजिटिव, इसकी क्वालिटी आप बदलोगे। अगर ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो आप इसको निगेटिव करोगे। सम वाला केस है तो आप इसको सम नॉट कर दोगे। सम नॉट देखो कहाँ पर लिखा हुआ है, एक ये है सम और एक ये है सम। ये वाला इसमें नॉट नहीं है तो ये नहीं होगा। इसमें देखो आप ये सम है और ये सम नॉट. हमने आई वाला केस था, सम आई वाला केस था, इसको हमने क्या किया, ओ निगेटिव, इसकी क्वालिटी चेंज कर दी, इसको सम नॉट कर दिया। सबसे पहले क्वालिटी चेंज करेंगे, उसके बाद जो हमारा प्रेडिकेट है, प्रेडिकेट क्या है हमारा, कार्निवोरस ऑर्गेनिज्म, इस प्रेडिकेट को हम कॉन्ट्राडिक्ट कर देंगे, यानी इसको हम कर देंगे नॉन कार्निवोरस ऑर्गेनिज्म। अगर यहाँ पर ऑनेस्ट होता तो हम नॉन ऑनेस्ट कर देते, या गुड होता तो नॉन गुड कर देते, उस तरीके से। तो सबसे पहले हमने क्वालिटी चेंज की, पॉजिटिव को निगेटिव स्टेटमेंट बनाया और उसके बाद हमने प्रेडिकेट को कॉन्ट्राडिक्ट कर दिया, और यही इसका सही आंसर हो जाएगा। लॉजिकल इक्विवेलेंट क्या होगा, some plants are carnivorous organism का, some plants are not non carnivorous organism. आप देखिए कि ये दोनों एक ही बात कह रहे हैं, दोनों स्टेटमेंट, और यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर।
I hope this is clear. Next question देखते हैं। Which informal fallacy is committed in the following argument? The quality of higher education in our country has been declining for years. Therefore, we can conclude beyond doubt that university teachers are not doing their jobs these days. देखो यहाँ पर ये कहा गया है, यहाँ पर आपको ये बताना है कि इस स्टेटमेंट में कौन सी इनफॉर्मल फैलेसी कमिट की गई। ये बताया गया है कि हमारे देश में उच्च शिक्षा की गुणवत्ता वर्षों से गिर रही है, हायर एजुकेशन की जो क्वालिटी है वो वर्षों से गिर रही है, इसीलिए हम बिना किसी शक के, बिना किसी संदेह के इस कंक्लूज़न पर पहुंच सकते हैं कि जो यूनिवर्सिटी के टीचर्स हैं वो इन दोनों अपना काम ठीक से नहीं कर रहे हैं। तो इसका जो, इसमें जो गलती की गई, जो फैलेसी की गई, वो फॉल्स कॉज होगा, यानी कि यहाँ पर कारण गलत बताया गया, स्लिपरी स्लोप होगा, हेस्टी जनरलाइजेशन होगा या फिर स्ट्रोमैन फैलेसी होगा। तो देखो यहाँ पर बात की जा रही है कि quality of higher education in our country has been declining for years, सालों से गुणवत्ता गिर रही है, और उसके बाद इसका कंक्लूजन क्या दिया जा रहा है कि यूनिवर्सिटी के टीचर्स आजकल अच्छा काम नहीं कर रहे हैं these days, यानी कि यहाँ पर कारण गलत बताया गया है। इन्होंने क्या कहा कि क्वालिटी तो गिर रही है वर्षों से, और उसकी वजह क्या बताई कि आजकल जो टीचर्स हैं वो सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, यानी कि इन्होंने प्रॉब्लम का जो कारण था, जो वजह थी, वो गलत तरीके से बताई, और इसलिए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा false cause, option number one इसका सही आंसर होगा। स्लिपरी स्लोप में क्या होता है, स्लिपरी स्लोप का मतलब होता है कि एक आप, आपका कोई कंडक्ट दूसरी किसी चीज़ को क्या करता है, आपकी किसी एक काम की वजह से दूसरा काम हो सकता है। जैसे कि स्लिपरी स्लोप में ये होता है कि अगर आप ठीक से नहीं चले तो आप गिर जाओगे, आपने अगर ठीक से पढ़ाई नहीं की तो आप फेल हो जाओगे। इस तरह की जो चीज़ें एग्जाम्पल्स होते हैं वो आपके स्लिपरी स्लोप के अंदर आते हैं। हेस्टी जनरलाइजेशन में मैंने आपको अभी समझाया था, हेस्टी जनरलाइजेशन में हम किसी पर्टिकुलर केस को सभी पर जनरलाइज कर देते हैं, जल्दबाजी में हम जनरलाइज कर देते हैं चीज़ों को, सभी लोगों पर लागू कर देते हैं, वो होता है हेस्टी जनरलाइजेशन। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is correct about the sentence some man are not married. आपको ये बताना है कि इस स्टेटमेंट में या इस सेंटेंस में क्या हुआ है। सब्जेक्ट को डिस्ट्रीब्यूटेड कहा गया है, द सब्जेक्ट इज डिस्ट्रीब्यूटेड, या फिर predicate is distributed, both subject and predicate are distributed, या फिर neither subject nor predicate is distributed. इसके लिए मैंने आपको बताया था डिस्ट्रीब्यूटेड और अनडिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या होता है। देखो डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब होता है जिस भी सब्जेक्ट या प्रेडिकेट से पहले अगर ऑल या फिर नो या फिर नॉट, किसी भी सब्जेक्ट या प्रेडिकेट से पहले अगर ऑल, नो या नॉट आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो होगा हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड। और अगर किसी भी सब्जेक्ट या प्रेडिकेट से पहले सम आ रहा है तो वो होगा हमारा अनडिस्ट्रीब्यूटेड।
अब आपको समझ आया सब्जेक्ट और प्रेडिकेट क्या होता है? जैसे कि ये हमारा स्टेटमेंट है some man are not married, यहाँ पर जो हमारा मैन है ये होगा हमारा सब्जेक्ट, सम होता है हमारा मूड, मैन हुआ हमारा सब्जेक्ट और नॉट मैरिड हुआ हमारा प्रेडिकेट, मैरिड हुआ हमारा प्रेडिकेट, मैन हुआ सब्जेक्ट और सम ये होता है हमारा मूड। अब जो हमारा मैरिड है ये प्रेडिकेट है और प्रेडिकेट से पहले यहाँ पर लगा हुआ है नॉट, और मैंने आपको बताया कि जिससे भी पहले ऑल, नो या नॉट ये अगर लग जाएंगे तो वो होगा हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड, और यहाँ पर प्रेडिकेट से पहले नॉट लगा हुआ है इसीलिए हमारा प्रेडिकेट हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूटेड, यानी ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर, यानी प्रेडिकेट इज डिस्ट्रीब्यूटेड, क्योंकि मैरिड से पहले नॉट लगा हुआ है, जिससे पहले नॉट, नो या ऑल आ जाएगा वो होगा हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड। क्वेश्चन नंबर टेन, ये मैचिंग से रिलेटेड है। लिस्ट वन में दिया गया है parts of an argument and list two में दिया गया है उसका डिस्क्रिप्शन। इससे भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसको ध्यान से देखना आप लोग। देखो यहाँ पर बताया गया है आर्ग्यूमेंट के पार्ट्स, पक्ष, साध्या, व्याप्ति, निगमना एंड हेतु। उसके बाद आपको ये बताना है कि ये जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है कौन सा मैच करेगा। तो देखो मैंने आप लोगों को बताया था जो हमारा आर्ग्यूमेंट, टर्म्स ऑफ आर्ग्यूमेंट है, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझाई थी। Structure of argument and terms of argument, argument वाली क्लास आप लोग देखना, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। उसमें हमने सारी चीज़ें बहुत ही ईजी लैंग्वेज में और बहुत ही ईजी एग्जाम्पल्स के साथ डिस्कस की थी ट्रिक की हेल्प से। तो देखो ये लिखा हुआ है पक्ष। पक्ष का मैंने आपको बताया था कि पक्ष का मतलब होता है हमारा माइनर टर्म। तो पक्ष किससे रिलेटेड हो जाएगा? माइनर टर्म से रिलेटेड, यानी ए का हो जाएगा टू, इसीलिए हमारा ए भी कट जाएगा और हमारा सी भी कट जाएगा, क्योंकि ए का टू या तो बी में है या फिर डी में है। अब देखते हैं साध्या का क्या होगा। साध्या का मैंने आपको बताया था, साध्या होता है हमारा मेजर टर्म, यानी बी का हो जाएगा थ्री, और बी का थ्री देखो यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। अभी भी नहीं पता चला आंसर क्या होगा। जो हमारा निगमना होता है वो होता है हमारा कंक्लूजन, और जो हमारा हेतु होता है वो होता है रीज़न। अगर आपको सिर्फ हेतु भी पता था ना, अगर हेतु से भी आप करोगे तो भी आपका आंसर आ जाना था, क्योंकि हेतु होता है हमारा रीज़न। और ई का क्या होगा? फोर। और देखो यहाँ पर ई का फोर सिर्फ एक स्टेटमेंट में लिखा हुआ है, तो अगर आपको हेतु का भी पता था तो भी इसका आंसर आ जाता। तो हेतु का हो गया रीज़न, निगमना हम कहते हैं कंक्लूजन को या निष्कर्ष को, निगमना। और व्याप्ति का मतलब होता है स्टेट ऑफ परवेशन, यानी ऐसा संबंध, ऐसा व्यापक संबंध जिसको हम अलग नहीं कर सकते, ऐसे दो चीज़ें जिनको हम अलग नहीं कर सकते, जैसे कि आग और धुआं। अगर कहीं पर धुआं है तो आप कंक्लूजन दोगे कि ज़रूर यहाँ पर आग लगी होगी। तो व्याप्ति ऐसा रिलेशन होता है जिसको दो चीज़ों को आप एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर। ए का होगा टू, बी का थ्री, सी का वन, डी का फाइव एंड ई का क्या होगा? फोर।
अब इसको आप समझ लीजिए कि मैंने आपको बताया था जो थ्री टर्म्स ऑफ अनुमान होते हैं, पक्ष, हेतु और साध्य, ये अनुमान के तीन टर्म्स होते हैं, पक्ष, हेतु और साध्य। जैसे कि अनुमान में हम एक एग्जाम्पल देखते हैं कि जहाँ पर आग लगी हुई होती है, पहाड़ी के पीछे आपको धुआं दिखाई देता है, पहाड़ी के पीछे अगर आप धुआं देखते हो तो आप कंक्लूजन देते हो कि ज़रूर पहाड़ी पर आग लगी होगी। तो यहाँ पर तीन टर्म्स की बात की जाती है अनुमान में, पक्ष, हेतु और साध्य। जो हमारी पहाड़ी होती है, हील होती है, उसको हम कहते हैं माइनर टर्म और उसी को कहा जाता है पक्ष, यानी पक्ष कहते हैं हम माइनर टर्म को। हेतु जो होता है वो होता है हमारा मिडिल टर्म। हमेशा याद रखना, पूछा भी गया है, हेतु को हम कहते हैं मिडिल टर्म और मिडिल टर्म को हम क्या कहते हैं, स्मोक, यानी कि यहाँ पहाड़ी पर जो ये स्मोक है, स्मोक होगा हमारा मिडिल टर्म। साध्या को हम कहते हैं मेजर टर्म और मेजर टर्म होता है हमारा फायर। और हमारा जो मिडिल टर्म और मेजर टर्म का जो रिलेशन होता है ये क्या होता है, व्याप्ति। यहाँ से देखो कितने सारे क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पक्ष को हम क्या कहते हैं, माइनर टर्म या मेजर टर्म। लिस्ट भी दी जा सकती है, मैचिंग भी दी जा सकती है, स्टेटमेंट बेस्ड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है पक्ष होगा माइनर टर्म, हेतु को हम कहेंगे मिडिल टर्म और साध्य होगा हमारा मेजर टर्म। हील होगी हमारी माइनर टर्म, मिडिल टर्म होगा हमारा स्मोक इस, इस एग्जाम्पल में, और मेजर टर्म होगा हमारा फायर। और मिडिल टर्म और मेजर टर्म इन दोनों के रिलेशन को हम कहते हैं व्याप्ति, क्योंकि ये भी पूछा गया था कि व्याप्ति किसका रिलेशन होता है। तो मिडिल टर्म और मेजर टर्म का जो रिलेशन होता है, जैसे स्मोक और फायर, स्मोक और फायर अलग अलग नहीं हो सकते। अगर कहीं पर आप फायर देखोगे तो आप कंक्लूजन दो, दोगे कि यहाँ पर धुआं होगा ही, और कहीं धुआं देखोगे तो उसका मतलब है कि यहाँ पर आग ज़रूर लगी होगी। मतलब ऐसा रिलेशन, सर्वव्यापी रिलेशन जिसको आप ख़त्म नहीं कर सकते, जिसको आप बदल नहीं सकते, उसको हम कहते हैं व्याप्ति, यानी मिडिल टर्म और मेजर टर्म का रिलेशन कहलाता है व्याप्ति। अब इसको याद करने की मैंने ट्रिक बताई थी, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। देखो, हील, तीन टर्म्स हैं हमारे, हील होती है हमारी सबसे नीचे। अगर आप इस पिक्चर को देखो, इस पिक्चर को आपको याद रखना है एग्जाम में, हील होती है हमारी सबसे नीचे, इसीलिए ये है हमारा माइनर टर्म। माइनर मतलब सबसे छोटा। ऐसा मान लीजिए कि तीन भाई हैं, जो सबसे छोटा भाई है उसे हम कहेंगे माइनर, और सबसे नीचे ही है पहाड़ी, तो ये होगा माइनर टर्म। पहाड़ी के ऊपर है धुआं, तो ये होगा हमारा मिडिल टर्म यानी कि बीच का, ओके। और फायर है हमारा मेजर टर्म। फायर कहाँ जाती है, बहुत ऊपर तक जाती है, यानी कि आसमान तक पहुँचती है फायर। इस तरीके से याद रखिए आप। तो फायर, तो यहाँ पर क्या होगा, फायर होगा हमारा मेजर टर्म यानी कि सबसे बड़ा, माइनर टर्म सबसे छोटा यानी कि पहाड़ी सबसे नीचे, मिडिल टर्म यानी स्मोक जो कि बीच में है, और फायर यानी मेजर टर्म जो सबसे बड़ा। मेजर सबसे बड़ा होता है ना, तो सबसे बड़ा सबसे ऊपर, फायर को आपको सबसे ऊपर रखना है। इस तरीके से आप इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो चीज़ों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the classical square of opposition if all S is P is given as true then which of the following could be immediately inferred from it. ये भी स्क्वायर ऑफ अपोजिशन से लिया गया क्वेश्चन है। यहाँ पर कहा गया है कि ऑल वाला केस बताया गया है कि ऑल एस इज़ पी, यहाँ पर बताया गया है ऑल एस इज़ पी, अगर उसको ट्रू बताया गया है तो इनमें से आप क्या इन्फर कर सकते हो। तो देखो पहले हम स्क्वायर ऑफ ओपोजिशन को ड्रॉ कर लेते हैं, ए ई आई एंड ओ। यहाँ पर ऑल एस इज़ पी कहा गया है, यानी कि इसको बताया गया है, क्या बताया गया है, ट्रू। ऐसे ही आपको एग्जाम में ड्रॉ करना है जैसा मैं कर रही हूँ। जल्दी से स्क्वायर ऑफ ओपोजिशन का डायग्राम बनाइए और ये देखिए एक ही बात हो रही है, ऑल एस इज पी, इसको बताया गया है ट्रू। अब किस किस को इन्फर कर सकते हो आप, some S is not P as false, यानी कि ये जो है ये फॉल्स होगा, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर हमारा ये ट्रू है तो ये फॉल्स होगा, क्योंकि ये आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं, तो ए हो जाएगा सही। उसके बाद लिखा हुआ है some S is P is true, यानी कि जो आई वाला केस है सम वाला, उसको क्या बताया गया है, ट्रू। और मैंने आपको अभी बताया कि ट्रूथ होता है डाउनवर्ड, यानी कि अगर ए ट्रू है तो आई भी ट्रू होगा, ये बात भी सही हो गई। Some S is not P is undetermined, या फिर some S is P is undetermined, या फिर no S is P is false. तो अनडिटरमाइंड वाला हम बाद में देखेंगे, पहले हम देखते हैं कि क्या ये सही है। नो एस इज़ पी, यानी कि ई वाला जो केस है इसको फॉल्स बताया गया है, और हमें पता है ये आपस में कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं, यानी कि अगर ए ट्रू है तो आई फॉल्स होगा ही होगा, यानी ये वाला भी सही हो जाएगा। और आंसर हमारा मिल चुका है हमें, क्योंकि हमें तीन ऑप्शन ही सेलेक्ट करने थे, ए बी एंड ई। कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर वन में दिया गया है ए बी एंड ई, और इसीलिए सही आंसर हो जाएगा आपका option number one. I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When I ask my friend my way about his residence over the phone, which of the following instruments of knowledge is used to hear and understand what my friend says as per the Indian schools of logic Nyaya. देखो यहाँ पर ये कहा गया है कि जब मैं अपने फ्रेंड से फ़ोन पर उसके घर के या फिर उसके निवास स्थान के बारे में पूछता हूँ, तो न्याय फिलॉसफी के अनुसार मेरा मित्र जो भी कहता है उसे सुनने और समझने के बाद ज्ञान के किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। यानी कि मैंने अपने फ्रेंड से फ़ोन पर बात की, उससे मैंने उसके घर का पता पूछा, तो आप न्याय फिलॉसफी के अकॉर्डिंग किस चीज़ को किस प्रमाण के अंदर रखोगे इसको, इसको आप परसेप्शन कहोगे, इन्फ्रेंस या अनुमान कहोगे, पोस्टुलेशन या अर्थपति कहोगे, या फिर वर्बल टेस्टिमनी कहोगे। तो आप कंफ्यूज हो सकते हो दो चीज़ों में। पहली चीज़ तो ये कि आपका मित्र आपसे फ़ोन पर बात कर रहा है, तो यहाँ पर वर्बल शब्दों की बात हो रही है, मौखिक रूप से बात हो रही है, तो एक तो कंफ्यूज हो सकते हो आप वर्बल टेस्टिमनी में। दूसरी चीज़ आप कंफ्यूज हो सकते हो परसेप्शन में। कैसे? तो देखो वर्ड्स का तो यहाँ यूज़ हो रहा है, लेकिन यहाँ पर आंसर आपका परसेप्शन भी हो सकता है।
क्यों? क्योंकि परसेप्शन में हमने पढ़ा था, परसेप्शन में आते हैं हमारे सेंसेस। जब हम अपने सेंसेस का प्रयोग करके ज्ञान प्राप्त करते हैं, सेंसेस क्या होते हैं? हमारी आँख, नाक, कान, मुंह, ये सब क्या होते हैं? हमारे सेंसेस। तो जब हम सेंसेस का प्रयोग करते हैं और उसके बाद हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है, उसको हम कहते हैं परसेप्शन या फिर प्रत्यक्ष प्रमाण। और यहाँ पर जब आप फ़ोन पर बात कर रहे हो तो आपके सिर्फ और सिर्फ बात नहीं हो रही है, बल्कि आपके कान भी इन्वॉल्व हो रहे हैं, आपके सेंसेस भी इन्वॉल्व हो रहे हैं। तो यहाँ पर वर्बल टेस्टिमनी से ज़्यादा जो सही आंसर है वो है परसेप्शन, प्रत्यक्ष, क्योंकि यहाँ पर आपके सेंसेस का यूज़ हो रहा है जब आप अपने फ्रेंड से बात कर रहे हो, क्योंकि आप बोल भी रहे हो, आप सुन भी रहे हो, समझ भी रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा सेंसेस आपके यूज़ हो रहे हैं और सही आंसर इसलिए यहाँ पर इसका हो जाएगा परसेप्शन या प्रत्यक्ष। Question number 13, which of the following propositions is obverse of and logically equivalent to some men are honest? देखो लास्ट में हमने लॉजिकली इक्विवेलेंट का एक क्वेश्चन डिस्कस किया था, मैंने उसमें आपको बताया था कि इस तरीके के क्वेश्चन कैसे सॉल्व किए जाते हैं। अगर आपसे लॉजिकली इक्विवेलेंट कभी भी पूछा जाता है तो तीन चीज़ें आप देखना, ऑब्वर्जन, Conversion एंड कॉन्ट्रापोजिशन, जिनकी मैंने एक अलग से क्लास ली थी, वो भी आप देख सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। सम मैन आर ऑनेस्ट की बात हो रही है और इसका लॉजिकली इक्विवेलेंट बनाना है। सबसे पहले जो पॉजिटिव अगर हमारा है, ये हमारा पॉजिटिव स्टेटमेंट है, इसको हम निगेटिव कर देंगे। सम मैन आर ऑनेस्ट है तो some man are not, some not वाला केस ले आएंगे। सम नॉट कहाँ पर लिख रहा है, देखो एक तो सम नॉट लिख रहा है यहाँ पर और एक लिख रहा है सम नॉट यहाँ पर, तो इन दो में हम कंफ्यूज हो सकते हैं। फर्स्ट वाला काट देंगे और ये सी वाला भी काट देंगे, इन दोनों को काट देंगे। अब इन दोनों में देखते हैं कौन सा आंसर सही होता है। सबसे पहले हमने क्वालिटी चेंज की, सम का सम नॉट कर दिया और उसके बाद हम क्या करते हैं, जो हमारा प्रेडिकेट है, प्रेडिकेट है यहाँ पर ऑनेस्ट, मैन है हमारा सब्जेक्ट, प्रेडिकेट है ऑनेस्ट, तो जो हमारा प्रेडिकेट है उसको हम कॉन्ट्राडिक्ट कर देंगे, उसको हम डिसऑनेस्ट या फिर नॉन ऑनेस्ट कर देंगे। और कहाँ पर हो रहा है डिसऑनेस्ट, यहाँ पर, इसीलिए सही आंसर हो जाएगा हमारा ये, क्योंकि सम का हमने क्या किया, सम नॉट किया और उसके बाद प्रेडिकेट को क्या किया, कॉन्ट्राडिक्ट किया, और यही हम करते हैं लॉजिकली इक्विवेलेंट, इसीलिए यहाँ आपका सही आंसर हो जाएगा option number B, some men are not dishonest. Question number 14, identify the fallacy committed in the following argument. There must be intelligent life on other planets, no one has proven that there isn't. यानी जो ये स्टेटमेंट दिया गया है कि अन्य ग्रहों पर बुद्धिमान जीवन होना चाहिए, किसी ने भी ये साबित नहीं किया है कि ऐसा नहीं है। मतलब आप ये मानते हो कि जो दूसरे प्लैनेट्स हैं वहाँ पर इंटेलिजेंट लाइफ होगी। क्यों होगी? क्योंकि किसी ने भी आज तक ये प्रूव नहीं किया है कि वहाँ पर इंटेलिजेंट लाइफ नहीं होगी, इसीलिए आप ये मानते हो कि ज़रूर वहाँ पर इंटेलिजेंट लाइफ होगी। तो ये क्या होगा? Appeal to ignorance, false cause, यहाँ पर आपने कारण गलत बताया, स्लिपरी स्लोप होगा या हिस्ट्री जनरलाइजेशन। क्या आपने यहाँ जल्दबाजी में डिसीजन लिया, जल्दबाजी में चीज़ों को जनरलाइज किया, स्लिपरी स्लोप है, फॉल्स कॉज है, मैं सब आपको समझा चुकी हूँ। ना तो यहाँ पर गलत कारण बताया गया है, ना ही यहाँ पर किसी चीज़ को जनरलाइज किया गया है, यहाँ पर इग्नोर किया गया है। और जहाँ भी इग्नोर की बात होगी वहाँ पर होगा आपका अपील टू इग्नोरेंस। जैसे कि आप सच को सच प्रूव नहीं कर सकते, इसीलिए आप उसको झूठ मान लेते हो, ये वाला एग्जाम्पल। तो यहाँ पर किस चीज़ की बात की जा रही है, इग्नोर किया जा रहा है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका appeal to ignorance. Question number 15, आज का last question, the fallacy of post hoc ergo propter hoc implies that. आपको ये बताना है कि जो post hoc ergo propter hoc fallacy होती है वो इन चारों ऑप्शन में से किससे रिलेट करेगी। इसका मतलब होता है relating two events caused one after another, यानी दो इवेंट्स को इस तरीके से रिलेट किया कि एक के बाद एक घटित होता है, या फिर relating two simultaneously occurring events, या फिर एक साथ घटित होने वाली दो घटनाओं का संबंध, जो एक साथ घटित होती हैं उसको हम कहते हैं पोस्ट हॉक, जो दो घटनाएं एक साथ घटित होती हैं उसको हम कहते हैं, या फिर reversing the cause and effect relationship, क्या हमने कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशनशिप उल्टा कर देते हैं हम, तब उसको हम पोस्ट हॉक कहते हैं, या फिर using argument in narrow sense, यानी आर्ग्यूमेंट को नैरो सेंस में हम यूज़ करते हैं तब हम उसको पोस्ट हॉक कहते हैं। तो देखो मैंने आपको बताया था पोस्ट हॉक फैलेसी का मतलब होता है, जो इसका कीवर्ड होता है वो होता है after this therefore because of this. Post hoc fallacy का कीवर्ड मैंने आपको क्या बताया था, after this therefore because of this. अगर किसी घटना के घटित होने के बाद कोई और घटना घटित होती है, कोई इवेंट आपके साथ हुआ और उसके साथ दूसरा इवेंट हुआ, तो आप एक घटना को दूसरी घटना का कारण मान लेते हो। जैसे आपने बहुत बार एग्जाम्पल ले चुकी हूँ मैं, आपने कोई लॉटरी जीती, आपने लॉटरी जीती, लॉटरी जीतने के बाद जब आप आए तो आपके घर में क्या हो गई, चोरी हो गई। अगली बार अगर आप लॉटरी जीतते हो तो आप ये कहते हो कि लास्ट टाइम जब मैंने लॉटरी जीती थी तो मेरे घर में चोरी हो गई थी, इस बार भी हो सकती है। यानी आपने क्या किया कि जो बाद वाली घटना थी उसके लिए आपने पहले वाली घटना को जिम्मेदार मान लिया कि जो मेरे घर में चोरी हुई है वो लॉटरी मिली थी इसीलिए हुई है। तो अगली बार अगर आपको लॉटरी मिलेगी तो आपको लगेगा कि पिछली बार मेरे साथ ये हुआ था, चोरी हो गई थी, मेरे साथ लॉटरी लगी थी, तो इस बार भी हो सकता है। यानी आपने पहली वाली घटना को कारण मान लिया दूसरी वाली घटना का, यानी इसके बाद घटित हुई है इसीलिए इसकी वजह से घटित हुई है। वही होता है कि relating two events caused one after another, एक दूसरे को कॉज एंड इफेक्ट मान लेते हो आप, एक घटना को दूसरे का कॉज मान लेते हो और दूसरे को उसका इफेक्ट मान लेते हो। वही होता है हमारा पोस्ट हॉक फैलेसी में, यानी कि after this therefore because of this. तो आंसर हो जाएगा आपका option number 1। I hope आपके आज के सारे क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे से समझ आए होंगे। अगर आप लोगों को आज के क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए हों, कुछ नया आपने सीखा हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, कमेंट करना और कुछ सजेशन देना है तो आप दे सकते हो। मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। Thank you so much and take care.